हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट Abstract class का। ओके, तो यहाँ पर हमने ये लिखा भी है Abstract class क्या होती है। तो Abstract class देखिए बनाने के लिए, जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई क्लास है यहाँ पर ए, अगर मैं चाहता हूँ कि जो हमारी ए क्लास है वो Abstract class बन जाए, तो हमें इस क्लास में एक प्योर virtual function क्या करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। अगर मैं चाहता हूं कि हमारी ए क्लास Abstract class बन जाए तो हमें अपने क्लास में एक प्योर virtual function बनाना पड़ेगा। प्योर virtual function बनाने के लिए आप क्या करते हैं, लिखते हैं फंक्शन का रिटर्न टाइप जो भी रख लें आप, और यहाँ पर लेट्स से कुछ फंक्शन का नाम रख दीजिए। और लेट्स से मैं फंक्शन का एकदम जनरल नाम फन रख दे रहा हूँ। ये क्या है, फंक्शन का हमारे नाम है, लेकिन ये प्योर virtual function नहीं है, है ना। क्यों नहीं है? देखिए, अगर आपने हमारे सारे वीडियोस देखे हैं तो हम जो मेंबर फंक्शन बनाते हैं उनको क्लास के बाहर भी डिफाइन कर सकते हैं। तो पहली बात तो देखिए, आप ये समझिए, जब हम कोई फंक्शन बनाते हैं तो हम फंक्शन इस तरह से बनाते हैं, है ना। तो आ, हम लोग क्या करते हैं, फंक्शन बनाते हैं, उसकी प्रॉपर हम लोग यहाँ से करली ब्रेसेस में उसकी बॉडी को प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर हम कुछ लोग कोडिंग लिखते हैं, लेकिन जो प्योर virtual function होता है ना, उसको हम बोलते हैं डू नथिंग फंक्शन। क्या बोलते हैं? Do nothing function. इसका मतलब ऐसा फंक्शन जो कोई भी काम ना कर रहा हो। तो हमें एक बात समझ में आता है यार कि ठीक है, अगर ये फंक्शन कोई काम नहीं कर रहा है तो हम इसकी यहाँ पर क्या करें, उसका करली ब्रेसेस हटा दें और यहाँ पर हम सेमी कॉलन लगा दें। तो इस तरह से तो आप ये नहीं बता पाएंगे ना कि ये फंक्शन कुछ कर रहा है कि नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि आप इस फंक्शन को क्लास के बाहर डिफाइन करें, है ना, वायर्ड इस तरह से ना, क्योंकि अगर हमने फंक्शन को डिक्लेयर किया है अंदर इस तरह से, तो हो सकता है कि हम उसको क्लास के बाहर इस तरह से डिफाइन करें, जो हमें पहले ही पता है। तो अगर आपको डू नथिंग फंक्शन बनाना है तो हम इस तरह से सेमी कॉलन नहीं लगाते हैं। हम क्या करते हैं, एक स्पेशल सिंटेक्स टाइप का लिख देते हैं, इक्वल टू जीरो और कॉलन लिख, इस तरह सेमी कॉलन लगा देते हैं। हमने क्या किया यहाँ पर आ, कि एक फंक्शन बनाया, इसको इक्वल टू जीरो कर दिया हमने। इसका मतलब अब ये फंक्शन कोई भी काम नहीं कर रहा है, है ना। और इसके पहले इसको बनाते समय मुझे लिखना पड़ता है वर्चुअल, इसीलिए वो एरर दे रहा था। अब हमने लिख दिया क्या, वर्चुअल लिख दिया। तो इसे ही हम बोलते हैं प्योर virtual function या डू नथिंग फंक्शन। तो जब भी जिस भी क्लास में हम लोग इस तरह से प्योर virtual function बना देते हैं तो वो क्लास हमारी Abstract class बन जाती है। ओके, अभी हम इसको एक्सप्लेन करेंगे लाइन बाय लाइन कैसे क्या होता है, लेकिन अगर हमने इस टाइप का कोई भी फंक्शन अपनी क्लास में बना दिया है तो हम उस क्लास को एब्स्ट्रैक्ट बना देंगे। अब abstract class जब हमने बना दिया तो उसके कुछ रूल्स हैं, है ना। रूल्स क्या हैं कि आप इस क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, है ना। जैसे अगर हमारे पास कोई क्लास है तो हम लोग क्लास का नाम यूज करके ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, लेकिन अगर कोई abstract class बन गई तो आप उस क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते हैं। और अगर ये abstract class है तो ज़रूरी नहीं कि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ प्योर virtual function ही हो, हो सकता है कि इसके अंदर और कई सारे फंक्शन हो, उन फंक्शन की कोडिंग भी हो सकती है इस तरह से, इस तरह से फन टू, तो कई सारे फंक्शन आप इस तरह से बना सकते हैं, है ना। तो अभी अभी हमने सीखा कि जब हम किसी भी क्लास के अंदर प्योर virtual function बना देते हैं तो वो क्लास हमारी abstract class बन जाएगी, और अगर abstract class बन गई तो हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बना पाएंगे। और आप बताइए कि अगर हम इस क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बना पाएंगे तो हम इन फंक्शन को कॉल कैसे करेंगे। देखिए ये जो फंक्शन हमने बनाया है फन वन एंड फन टू, इनकी पूरी पूरी कोडिंग है। आप यहाँ पर कुछ भी कोडिंग कर लीजिए इनके कर्ली ब्रेसेस में। अब इनकी पूरी पूरी कोडिंग अगर है तो हमारे पास ये राइट होना चाहिए ना कि हम इन फंक्शन को कॉल कर पाएँ। अब कॉल कैसे करेंगे? कॉल करने के लिए तो मुझे एक ऑब्जेक्ट चाहिए, क्योंकि ये मेंबर फंक्शन है, इनको कॉल करने के लिए मुझे ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए, है ना। तो और कौन से मेथड हैं जिनसे हम इस इन फंक्शन को कॉल कर सकते हैं, बताइए। तो हम एक क्लास की कोई चाइल्ड क्लास बना सकते हैं, है ना, क्योंकि हमें ये बात पता है बहुत अच्छी तरह से कि अगर हमने एक ही कोई चाइल्ड क्लास बना ली तो ये सारे फंक्शन क्या होंगे, ओवरराइड की वजह, ओवर इनहेरिटेंस की वजह से सारे के सारे बी में आ जाएंगे। और अगर बी में आ गए तो मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करके इन फंक्शन को बड़े आराम से कॉल कर सकता हूँ, है ना। तो इसलिए मैं यहाँ पर का क्या कर लेता हूँ कि हमारी जो बी क्लास है वो ए को इनहेरिट कर लेगी, है ना। और जैसे ही बी ने हमारी क्लास को इनहेरिट कर लिया तो अब मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट बना के फन वन और फन टू दोनों को कॉल कर सकता हूँ। लेकिन आप एक बात बताइए कि जब हमने इनहेरिटेंस किया तो जिस तरह से ये फंक्शन बी क्लास में अवेलेबल हो गए, उसी तरह से ये प्योर virtual function भी तो अवेलेबल हो गया होगा। और अगर ये अवेलेबल हो गया तो हमारी बी क्लास भी तो abstract class बन जाएगी, है ना। क्योंकि अगर हमारी बी क्लास में प्योर virtual function पहुंच गया तो हमारी क्लास बी भी एब्स्ट्रैक्ट हो जाएगी, है ना। तो हम ऐसा नहीं चाहते, है ना। तो उसका एक रूल और है। एक रूल क्या है कि अगर आपने किसी भी abstract class को इनहेरिट कर लिया तो उसके अंदर जो प्योर virtual function है आप उसकी डेफिनेशन प्रोवाइड कर दो, यानी कि ओवरराइड कर दो उसको, है ना। ओवरराइड क्या होता है हम कल सीख चुके हैं, मतलब इसके पिछले वाले वीडियो में इस तरह से। तो क्या होगा, जब आपने इस फंक्शन की ओवरराइडिंग कर दी चाइल्ड वाले क्लास में तो अब कोई दिक्कत नहीं है, है ना।
है कि नहीं? लेकिन आपने इन फंक्शन को ओवरराइड नहीं किया तो ये फंक्शन बी में अवेलेबल होंगे। अब जब भी मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट बना के अगर फन वन को कॉल करूंगा तो ये वाला चलेगा, फन टू को कॉल करूंगा तो ये वाला चलेगा, लेकिन अगर मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट बना के फन को कॉल करूंगा तो ये वाला कॉल नहीं होगा बल्कि ये वाला कॉल हो जाएगा, है ना। क्योंकि अगर बी क्लास का हमने ऑब्जेक्ट बनाया तो ओवरराइड कर दिया है हमने, तो ओवरराइड की वजह से बी मतलब कि चाइल्ड क्लास वाला ही फंक्शन चलेगा, है ना। तो अभी हमने दो तीन चीज़ें सीखी। क्या क्या सीखी कि जब भी हमने किसी भी क्लास में अगर प्योर virtual function बना दिया तो वो हमारी abstract class बन जाएगी। Abstract class अगर बन गई तो हम उस क्लास का कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। अब ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, उसके अंदर कुछ और भी फंक्शन हो सकते हैं, तो उनको अगर मुझे कॉल करना है तो मैं इस abstract class की कोई चाइल्ड क्लास बनाऊंगा। और चाइल्ड क्लास बनाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो प्योर virtual function यहाँ पर था उसकी हमें यहाँ पर डेफिनेशन प्रोवाइड करनी पड़ेगी, है ना, नहीं तो हमारी क्लास बी जो है वो भी एब्स्ट्रैक्ट बन जाएगी, है ना। तो इस तरह से देखिए, अगर ये फंक्शन कुछ काम नहीं कर रहा है, चलिए अगर मान लेते हैं कि ये फंक्शन कुछ काम नहीं कर रहा है, हमने ओवरराइड नहीं किया, तो जिस तरह से बी का ऑब्जेक्ट यूज करके हम इनको कॉल कर पा रहे हैं, उसी तरह से हम बी का ऑब्जेक्ट यूज करके इसको भी तो कॉल कर सकते हैं, है ना। देखिए, हम abstract class का ऑब्जेक्ट क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि अगर हमने abstract class का ऑब्जेक्ट बना लिया तो हम इस फंक्शन को कॉल कर लेंगे, और जब ये फंक्शन कुछ करता ही नहीं तो हम इसको कॉल करके करेंगे क्या? इसीलिए रूल बनाया गया है कि जब भी आपने ये virtual function बना दिया, प्योर virtual function, तो वो क्लास एब्स्ट्रैक्ट मानी जाएगी और उसका हम ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। अब इसका ऑब्जेक्ट बना करके तो हम इस फंक्शन को कॉल नहीं कर सकते, लेकिन अगर मैं इसकी कोई चाइल्ड क्लास बना लूँ और यहाँ पर मैं ये फंक्शन ना बनाऊँ, तो मैं क्योंकि बी चाइल्ड क्लास है तो बी का ऑब्जेक्ट बना करके भी तो इस फंक्शन को कॉल कर सकता हूँ, है कि नहीं। इसीलिए फिर एक और रूल आ गया कि आपको उसकी ओवरराइडिंग करनी पड़ेगी। क्योंकि ओवरराइडिंग क्यों करनी पड़ेगी? क्योंकि जब आप बी क्लास का ऑब्जेक्ट बना के फन को कॉल करने की कोशिश करोगे तो ओवरराइड की वजह से वो ये वाला फंक्शन कॉल होगा, ना कि ये वाला फंक्शन कॉल होगा, है ना। अब आपको समझ में आ रहा है। तो आपने सीखा कि अगर एक क्लास को यूटिलाइज करना है तो आपको उसकी चाइल्ड क्लास ज़रूर बनानी पड़ेगी, क्योंकि उसका आप ऑब्जेक्ट तो बना नहीं सकते। और ये भी हमने सीखा था कि अगर हम किसी क्लास को यूज़ करते हैं तो दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, एक उसका ऑब्जेक्ट बना के, एक उसकी कोई चाइल्ड क्लास बना के। तो ऑब्जेक्ट तो हम यहाँ पर बना नहीं सकते क्योंकि abstract class हो गई, तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही मेथड है कि हम उसकी कोई चाइल्ड क्लास बनाएं और चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बना के अदर जो फंक्शन हमने abstract class में बनाए हैं उनको हम लोग कॉल कर सकते हैं।
है ना। और इस फंक्शन को हम कहीं से भी कॉल नहीं करना चाहते, इसीलिए रूल क्या बना कि ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। ऑब्जेक्ट नहीं बनाओगे तो इसको कॉल नहीं कर पाओगे। फिर अगर हमने चाइल्ड क्लास बना ली तो चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करके हम इस फंक्शन को कॉल कर सकते थे, इसीलिए क्या रूल बना दिया गया कि उसकी ओवरराइडिंग करो, है ना। फिर से सुनिए, इस मेथड को कॉल करने के क्या कितने तरीके हैं। एक तो मैं ऑब्जेक्ट बना के कॉल कर सकता हूं, तो रूल बन गया कि ऑब्जेक्ट बना ही नहीं सकते। दूसरा, मैं इस क्लास के चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करके इसको कॉल कर सकता था, तो, तो क्या रूल बना दिया कि आप उसकी ओवरराइडिंग करो, यानी कि मैं ना तो इसका ऑब्जेक्ट बना के ना इसका ऑब्जेक्ट बना के इस फंक्शन को कॉल नहीं कर सकता। लेकिन अभी भी एक और मेथड है, जब हमने virtual function सीखा था, अगर आपने इसका जस्ट पिछला वीडियो देखा हो तो वहाँ पर हमने क्या किया था कि अगर मैं ए क्लास का पॉइंटर बनाऊं इस तरह से, है ना, और बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं और ए क्लास के पॉइंटर में बी क्लास के ऑब्जेक्ट का एड्रेस रख दूं और पॉइंटर का यूज करके अगर मैं फन को कॉल करूं तो पेरेंट वाला फंक्शन क्या होता था, कॉल हो जाता था, है ना, आपने ये देखा था। और पेरेंट वाला फंक्शन कॉल ना हो इस लाइन के एग्जीक्यूट होने पर, इसीलिए हमने पेरेंट वाले को क्या बनाया था, वर्चुअल बना दिया था, है ना। इसका जस्ट पिछला वाला वीडियो आप जरूर देख लो, वर्चुअल बना दिया था। तो जब हमने इसको वर्चुअल बना दिया तो इस लाइन के चलने पर भी यही वाला फंक्शन कॉल होगा, ये वाला फंक्शन कॉल नहीं होगा। तो अब आपको समझ आया कि यहाँ पर वर्चुअल क्यों लिखा है। देखिए, do nothing function जो है, जब वो कुछ काम ही नहीं करता तो उसको मैं कॉल करके करूँगा क्या, इसलिए कुछ रूल्स बनाए गए हैं, है ना। रूल्स इस ढंग से बनाए गए हैं कि मैं इन फंक्शन को कॉल ना कर पाऊँ, इस फंक्शन को कॉल ना कर पाऊँ। तो इस फंक्शन को मैं कॉल तीन तरह से कर सकता था। कितने तरह से? तीन तरह से। पहला कि मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बना के कॉल करूं, तो रूल बना दिया गया कि आप इस क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, बनाओगे तो एरर आ जाएगी, ठीक है। तो पहला हमारा जो मेथड था वो फेल हो गया। दूसरा क्या था कि अगर मैं इस क्लास का कोई चाइल्ड क्लास बनाऊं तो चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करके भी मैं इस फंक्शन को कॉल कर सकता था, इसीलिए रूल बना दिया गया कि आप इस फंक्शन की ओवरराइडिंग करो, क्योंकि हमें ये बात पता है कि ओवरराइडिंग के केस में जब मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करके फन को कॉल करूंगा तो यही वाला कॉल होगा। तीसरा, हमने पिछले ही क्लास में सीखा था कि ओवरराइडिंग में प्रॉब्लम होती है कि अगर मैं पेरेंट क्लास का पॉइंटर बनाऊं, चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं और उसका एड्रेस पेरेंट क्लास के पॉइंटर में रखूं, जैसे यहाँ पर है, और पॉइंटर का यूज़ करके अगर मैं फन फंक्शन को कॉल करूं तो पेरेंट वाला वर्जन कॉल होता था, क्योंकि अर्ली बाइंडिंग हो रही थी, इसीलिए वर्चुअल कीवर्ड हमें लिखना पड़ता था। वर्चुअल लिख दिया तो लेट बाइंडिंग होगी, तो ये वाला फंक्शन कॉल नहीं चलेगा इस वाली लाइन पर, बल्कि ये वाला चलेगा, है ना। तो आपको समझ में आया कि abstract class क्या होती है और यहाँ पर इस तरह से वर्चुअल क्यों लिखा गया है, ये भी आपको समझ में आया।
तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। Thank you so much, bye bye.